Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, Aprameya engineering limited का जिस ipo का डे टू का सब्सक्रिप्शन ओपन होने जा रहा है, जानेंगे लाइव सब्सक्रिप्शन स्टेटस, gmp कितना चल रहा है, लिस्टिंग कितना मिलेगा, हाँ सेकंड डे गाइस परफॉर्मेंस कैसा रहा डे वन में, अप्लाई करें या फिर अवॉइड, इन सभी पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस ipo जो 25 जुलाई को ओपन हुआ था और 29 जुलाई मंडे को क्लोज किया जा रहा है। Twenty six, twenty nine point two three crore का बुक बिल्ड इशू ipo है और फ्रेश इशू किया जा रहा है 50.4 लाख शेयर्स का। अलॉटमेंट डेट फाइनलाइज किया गया twenty five, sorry allotment date finalise किया गया थर्टी जुलाई का। लिस्टिंग डेट रखा गया है फर्स्ट अगस्त का N S E S M P listed किया जाएगा। Price band 56 to 58 rupees per share की 2000 शेयर्स की lot size. Hem securities lead manager, Hem Finlease market maker, link in time India private limited registrar है। Promoter holding pre issue 100% का, पोस्ट इशू 73.53% का होल्डिंग देखने को मिल जाएगा। एंकर इन्वेस्टर से 8.32 करोड़ का फंड रेज कर चुका है। और अगर सब्सक्रिप्शन की बात करेंगे तो यहाँ पे गाइस क्यूआईबी से 7.49 टाइम का बहुत ही स्ट्रॉन्ग सब्सक्राइब है डे वन में क्यूआईबी से। एचएनआई से 1.49 टाइम का फुल्ली सब्सक्राइब है, रिटेल से 2.11 टाइम का ओवर सब्सक्राइब देखने को मिला है। टोटल 3.51 टाइम का बहुत ही स्ट्रॉन्ग सब्सक्राइब देखने को मिला है, ओवर सब्सक्रिप्शन है गाइस। लेकिन यहाँ पे क्यूआईबी बहुत ही स्ट्रॉन्ग सब्सक्राइब किया है डे वन में। और अगर हम इसके gmp की बात करें तो कंपनी का जो gmp चल रही है अराउंड 15 रुपीज़ का, जिसके अकॉर्डिंग 25% का एक एवरेज डिसेंट लिस्टिंग मिल रहा है, कोई बहुत बड़ी नहीं बल्कि एक डिसेंट लिस्टिंग मिलने जा रही है। बिजनेस की बात करेंगे गाइस तो सितंबर 2003 में इनकॉर्पोरेट किया गया था। Intensive care units, neonatal intensive care units NICU, paediatric intensive care units PICU, operation theatres, pre fabricated structure wards का हॉस्पिटल्स और मेडिकल केयर सेंटर्स के लिए प्रोवाइड करती है, इंस्टॉल और मेंटेन करता है। और कंपनी जो है इन सभी सर्विसेज को टर्नकी बेसिस पर प्रोवाइड करता है और हाई वैल्यू हेल्थ केयर और डायग्नोस्टिक इक्विपमेंट का भी सप्लाई करता है प्राइवेट हॉस्पिटल्स, गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स और मेडिकल प्रैक्टिशनर्स को। और कंपनी का प्रोडक्ट गाइज सेग्रीगेटेड है दो कैटेगरीज में, जिसमें फर्स्ट है establishing health care infrastructure within hospital and medical care centres, मतलब कि हेल्थ केयर इंफ्रास्ट्रक्चर को जो है एस्टैब्लिश करती है हॉस्पिटल और मेडिकल सेंटर के अकॉर्ड के अंदर, और हाई वैल्यू मेडिकल इक्विपमेंट में डील करती है। 2020 से अब तक कंपनी ने आईसीयूज, ऑपरेशन थिएटर्स का भी जो है सो सेटअप कर चुका है, जिसमें 2000 क्रिटिकल केयर बेड्स इंस्टॉल कर चुका है, जिसमें इंक्लूड है ICUs, NICUs, PICUs, modular operation theatres, जो कि स्टैब्लिश किया गया है राजस्थान स्टेट के थ्रू आउट, थ्रू आउट जो है राजस्थान स्टेट के थ्रू आउट स्टैब्लिश किया गया है, मतलब राजस्थान के हर एक पार्ट में किया गया। कंपनी का वेयर हाउस 4 है, 4 वेयर हाउस है, 2 मेमनगर अहमदाबाद, 1 प्रहलाद नगर अहमदाबाद और फोर्थ जो है, फोर्थ वन जो है आश्रम रोड अहमदाबाद में है। और कंपनी जो wide range of medical equipment और सॉल्यूशंस भी प्रोवाइड करता है, जैसे electro surgical generator, electro surgical unit, CO two insulate insufflator, LED surgery light, surgical and medical examination light, ICU ICU respiratory monitoring system, ICU ventilation system, anaesthesia work station, jaundice meter, anaesthesia machine और हार्मोनिक स्केल। थर्टी फर्स्ट अगस्त के according forty four permanent staff members responsible है day to day business operation, marketing, accounting function, business operation और मार्केटिंग एंड अकाउंटिंग फंक्शंस के लिए, जो कि रिस्पॉन्सिबल है फोर्टी फोर परमानेंट स्टाफ। और फिनेंशियल की बात करेंगे ट्वेंटी टू में टू हंड्रेड पॉइंट टू करोड़ का रेवेन्यू, सिक्सटीन पॉइंट सिक्स करोड़ का प्रॉफिट है। ट्वेंटी थ्री में सेवेंटी एट पॉइंट थ्री करोड़ का रेवेन्यू, फाइव पॉइंट थ्री करोड़ का प्रॉफिट। ट्वेंटी फोर में सिक्सटी फाइव पॉइंट सिक्स करोड़ का रेवेन्यू, थ्री पॉइंट फोर करोड़ का प्रॉफिट है। फिनेंशियल अगर देखा जाए तो टॉप लाइन में और बॉटम लाइन में कंसिस्टेंट डी ग्रोथ देखने को मिला है गाइस, मतलब कि बूस्ट वगैरह नहीं है, ग्रोथ नहीं बल्कि डी ग्रोथ देखने को मिल रही है। ये एक प्रॉब्लम आ सकता है। फाइनेंशियल परफॉर्मेंस कोई खास देखने को नहीं मिला, डी ग्रोथ होता हुआ नजर आई है। और कुछ रिस्की पॉइंट की बात करें तो health care sector highly regulated sector है, कंपनी कॉम्पिटिशन फेस कर रही है डोमेस्टिक इंटरनेशनल प्लेयर से, सिग्निफिकेंट पोर्शन ऑफ कंपनी का रेवेन्यू जनरेट करता है गवर्नमेंट प्रोजेक्ट से, तो ये कुछ रिस्की पॉइंट भी है। और अगर हम बात करें इस कंपनी के ऑब्जेक्टिव का, तो long term working capital requirement, long term working capital के लिए ऑगमेंट पर जो ऑगमेंटिंग का इंक्लूड है, जिसमें work incremental working capital requirement को मीट करना चाहती है, जनरल कॉर्पोरेट पर्पस के लिए ipo लाया गया। तो गाइस बहुत ही ज़्यादा रिस्की ipo है और प्राइस में बहुत ज़्यादा रखा गया, इसलिए गाइस एक high risk low return IPO, तो मैं कहूँगा आप इस ipo से दूर रहिए। भले क्यूआईबी में सब्सक्राइब ओवर हुआ, स्ट्रॉन्ग हुआ, लेकिन फिर भी मैं कहूँगा आप इस ipo से दूर रहिएगा तो बेटर रहेगा, आपका कैपिटल सेफ रहेगा। इसके अलावा आप किसी और ipo में कंसीडर कर सकते हैं, जैसे ट्रॉम इंडस्ट्रीज हो गया, चेतना हो गया, मंगलम इंफ्रा हो गया, इन सब में आप कंसीडर कर सकते हैं, लेकिन इस ipo से मैं कहूँगा दूर रहिए। तो हम लोग वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट है कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye.